कि यह तो यह तीन बैगेज हैं जी एक यह और एक यह एक वह पड़ा हुआ है अब यह ओपन करता हूं मैं आपको दिखाता हूं उदर से लिया क्या क्या और पाकिस्तार में क्या लाएं लैमिनेशन की हुई थी आप वो उपर देह लें जदर को होड के लिए सरीन एर लाइन तो पैकिंग लैमिनेशन की यह खुद की थी उपर बागी अंदर से भी पैकिंग फुद ही की एक है यह दो है और तीन है 80 किलो 80 किलो बजन था आपको पता 70 किलो प्लास 7 kg हैंड में तो मेरा 100 किलो बजन हो गया था वो आपके साथ में वीडियो में शेयर कर चुका हूं या कर दूँगा जिसमें मैंने 20 किलो फिर एर कार्गो के थरूप बेजा तो उसका क्या रेट है एर कार्गो का वो अलग से एक वीडियो शेयर कर दूँगा अगर आप बेजना चाहते हैं तो क्या उसका होगा अभी एक पैक यह इसमें समान जो है खजूर है कुछ लाइट्स कुछ कपड़े हैं एक टोपी हैं कुछ पिस्ता बगारा काजू बगारा ऐसी वरैटी इसमें काफी है अभी गावा के लिए काफ बगारा है और बदाम है तो इसको उपन करता हूं यह दिखाता हूं अभी अंदर से सब निकालेंगे फिरी फिरी सही पता चलेगा लेकिन मै मैं सिर्फ आपको ओपन करके दिखा रहा हूं जो कुछ लाया हूं मैंने बोला आपके साथ भी शेयर कर दो तो यह मैट है यह लोडो मार्किट से लिए मैंने सिर्फ 10 रियाल में मिला मुझे और मैट आप यगीन करें आउसम चीज़ है देख लिए सिर्फ 10 रियाल में लाग की शेयर कर चुक हैं फस्ट डें साथ पाकिस्तान तो उसमें वाल्दा के कंडिशन भी आपको दिखाई है एक चीज यह जी यह इसमें है कावा और शाही पीने के लिए कप साथ में कुछ पॉड़ी सप्रेब परफ्यूम फेरन लवली एंड रिजब अगरा साथमन तो यह तीसरा उपन किया है तो इसको उपन करते हैं कुछ कपड़ें नीचे यह जायनमाज है और नीचे देखनाई है यह स्टैंड मेरा रिंग लाइट का नीचे इसमान है इसमें कुछ रखा हुआ है अभी एक एक चीज निकालूँगा तो यह तरपाई इतना पूरा कमर हुई है भाबी है भाबी है और भाई है तो उनके साथ है मिलके उपन करेंगे इन्शालला तो बागी है कुछ प्रैटी जो और इनमें से निकालूँगा वो भी इन्शालला आप आक दिखाऊंगा बागी अभी तक कही है तीन बैग है यह मैं आया हूँ 70 किलो बजन के साथ प्रस 7 केजी हैंड करी था हैंड करी अलएदा से उसमें कुछ टाफी बगरा मैंने डाली हुई थी और कुछ चार्ज़दर बगर थे सिर्फ पांच किलो बजन बना हसाथ में मैंने अपना लैप्टॉप देख लिए यह लैप्टॉप अपना रखा हुआ था एक जिसका जदा तो लहूर के लिए शर्कियों उसमें पूरी तफसील बताई आपको समान वगरा के इन तरलग तो यह तीन बैग जी सतर किलो के सतर किलो के कीजिएगा और हैंड करी सेमन केजी कीजिएगा एक किलो ने जायद आने देती हैं यह मैं आपको फिर बता दूं जी तो यह सेमान जो था वो जो भाई थे या बाबी थी या पुपो थी यह जो भी रिष्टेदार वगरा थे इदर उनको दिया सब निकाल कर अब यह दो बैगों में समान कुछ बचा हुआ है मेरे इस्तमाल की चीज़ें वो रखी है एक बैग यह जी मैं इसको ओपन करता हूं किदर से उपनों और इसमें कुछ जरूरत की चीज़ें मैंने रखी है अपने इस्तमाल मेरे आती रहेंगी जाहरी से बात है अभी जो चंद मा चलेंगे तो वो मैंने बाहर रखी है मैंने बोला वो इस्तमाल करता रहूंगा मैं इसमें आप देखने इसे कुछ जरूरत की पांच किलो में से ये रह गी है तो बाकी सारी ज़सा कि मैंने आपको बता दी है उसमान बांड़ दी है उसमें ठीक है और इसके इलावा कारगो का समान मैंने किया हुआ था वो पहले एक माँ पहले है तो उसका फूना आ चुका है और बो बोलते हम दो दिन में आ जाएंगे दो दिन में बाद आप ले लेना तो मैंने बोला ठीक है कारगो असमान भी आने बाला है वो वीडियो भी आपके साथ शेयर करूंगा कि कारगो असमान हमें पाक्स्ता में कैसे रिसीब करना चाहिए क्या कुछ चेक करना चाहिए वो भी आपको कम्प्रील्टी दिखा ठीक है यह इसमान जुम्ह साथी असलिया आपको दिखा दिए